असदुदीन जी पता नहीं किस प्रकार से उन्हों बैरिस्टर पढ़कर बैरिस्टर बन गए, उनको शाद पता लगना चाहिए, जब एक फत्वा निकलता है, क्योंकि ये परसनल लॉग परसनल लॉग बोलकर घुमते रहते हैं, बोलते हुए, जब परसनल लॉग के अंदर फतवा निकलता है तो क्या मतलब है उसका तटेजल लॉफ फर देम इन डाट रिलिजन जिसमें जो फतवा निकलता है उसके हिसाब से वो लों को उसी दाइरे के अंदर रहना है या उसको मानना चाहिए जब फतवा निकला है कि आप वीफ नहीं काना चाहिए तो इन्हों प्रादन मुसल्मान बन जाना चाहिए, मुसल्मान बन जाते हैं, जब बनना नहीं है, उनको नहीं बनते हैं, इसके आलावे में आप एक सवाल करती हूं, आप से, कि एक मुसल्मान का जीवन इतना चोटा हैं, कि बीफ काटो, बीफ काटो, फिर बीफ काटो, बीफ काटो, ये बोलते बोट वोट मांगने जा रहे हैं आप एसम्बली एलक्षंस पे भी उन्हों ऐसे एक मुद्धाकडा करें शायद आपको याद है याद नहीं है तभी भी उन्हें यही बता है अगर आप एम आएम को वोट नहीं दोगे तो यह लोग आपको बीफ खाने नहीं देते यह यह इसको बना के दिखा रहे होगे हम्रों ऐसे को बोल परिते ना तुम तरकारी Christ करिणने अमारे को यह तो ठरकारी नाने देते में तो ठरका Jaun कटे नहीं देते या चाबल इसकी जिन्दगी पढ़े लिखे होना एक एक ऐसे होदेगा आना कि शान दने खुद के लिए परिवार के रश खेल पहरों पर ख़ड़े रहने की बात हैना चाहिए यह स्वाधे पर लिखे हो जात मेरे जैसे लॉयर बनो ऐसा कुछ बोलना चाहिए न वीफ कव क्या मतलब है वोत वोट मांगने के लिए इससे ज्यादा कुछ नहीं मिला उनको बोलने के लिए कि साफ करवाने के बात करना कच्चड निकल वाने के बात करना मैं ड्रेनेज कर आप लोगों से यह बात नहीं करेंगे आप एक मुसल्मान की जिंदे कि छोटी मेना देरे भीफ के लिए ताजब के बात मेरे लिए तो यह रख्मान